चलिए आज हम बैगन की सब्ज़ी बनाते हैं। बैगन की सब्ज़ी कुछ हम डिफरेंट टाइप से बनाएँगे जिसमें बच्चे भी खाएँगे, क्योंकि बहुत से घरों में बच्चे बैगन की सब्ज़ी नहीं खाते हैं। मैंने दो बैगन ले लिए, इनको अच्छे से धोकर साफ़ कर लिए थे और इनको अच्छे से कट कर लेती हूँ। एक आलू भी लिया है साथ में और आलू को भी हम बैगन के साथ कट कर लेंगे और इनको काटने के जस्ट बाद हम पानी में डाल देंगे। अगर नहीं डालते तो बैगन और आलू काले पड़ जाते हैं। फिर मैंने जो प्याज रफली चॉप्ड की है और इसके साथ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, इन सभी को हम पेस्ट बनाकर रेडी करेंगे। इसमें हम दो लाल मिर्च और कुछ खड़ा धनिया, साबुत धनिया भी डालेंगे, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसको हम मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेंगे। और जो मैं बैगन की सब्ज़ी बना रही हूँ, कुछ थोड़े अलग टाइप से बनाऊँगी। तो देखिए, ये सारे घर में मेंबर सभी खाएँगे, बहुत टेस्टी बनती है। फिर क्या करते हैं कि कुकर ले लेंगे कि कुकर में ही सब्ज़ी बनाना है आपको, पतीली या भगोनी में, कढ़ाई में नहीं बनाना है। उसमें एक चम्मच जीरा और मेथी दाना डालना है, तो थोड़ा सा खड़ा मसाला जैसे तेज़ पत्ता भी डाल देंगे, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। फिर मैंने जो प्याज का पेस्ट बनाया था वो भी डाल देते हैं। आधी चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर डालना है। मिर्च आप आपके अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जैसा आप खाते हैं। और ऊपर से हम फिर नमक डालेंगे, क्योंकि नमक के बिना तो सब्ज़ी में टेस्ट ही नहीं आता है। और थोड़ा सा पानी डाल लेंगे मसाले को भूनने के लिए। इसमें मैं थोड़ी सी हींग भी डालूँगी, हींग से और अच्छी सब्ज़ी बनती है। थोड़ा मसाला हम थोड़ी देर तक अच्छे से भून लेंगे। ये मसाला भुन गया है, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर देते हैं, आधी चम्मच। एक टमाटर कट किया था वो भी डाल देंगे, अच्छे से इनको फिर से भूनेंगे। और भुनने के बाद जो सब्जियाँ कट की थी वो सब्जियाँ इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा पानी डालने के बाद इसमें हम दो या तीन सीटी लगाएँगे। याद रखना, सब्जी आपको कुकर में ही बनाना है। बैगन की सब्जी कुकर में बनाने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, जिससे आपके बच्चे भी खाएँगे और आपके घर में जो बैगन नहीं खाता होगा वो भी खाएँगे। और थोड़ा सा धनिया ऊपर गार्निशिंग के लिए डाल देते हैं, इससे तो और टेस्ट बढ़ जाता है। फिर ये मैंने गर्मा गर्म सब्जी पराठे के साथ सर्व की है, जिससे सारे घर के मेंबर बहुत पसंद करते हैं। पहले मेरे घर में बैगन नहीं खाते थे, बट इस टाइप से अगर हम लोग बनाते हैं तो सभी बहुत अच्छे से बैगन की सब्जी।